के जितने भी स्टूडेंट हैं जो bsc nursing करना चाहते हैं, bsc nursing में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं और bsc nursing की ऑनलाइन काउंसलिंग करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि bsc nursing का काउंसलिंग आप जो है घर बैठे कैसे कर सकते हैं। और जितने भी स्टूडेंट ने comment किया था, अपना रैंक बताए हैं, आप सभी लोगों का comment का मैं रिप्लाई करूंगा। और बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करते हैं, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कई बार होता है कि मैं सभी का comment का रिप्लाई वहां पर नहीं दे पाता, तो आप जो है परेशान या फिर ये मत सोचना कि रिप्लाई नहीं करते। तो इस वीडियो में आप सभी का comment का मैं रिप्लाई करूंगा। इंस्टाग्राम पर भी जिन्होंने मैसेज किया था और comment किया था, सभी का comment का मैं रिप्लाई करूंगा। और आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि छत्तीसगढ़ में bsc nursing का काउंसलिंग कब होगा, कब होगा, यही डाउट आपके मन में चल रहा होगा हर दिन और हर वक्त यही सोच रहे होंगे आप सभी स्टूडेंट की bsc nursing का काउंसलिंग कब होगा। और सोचना भी चाहिए क्योंकि काउंसलिंग जो है अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ। तो आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि bsc nursing का काउंसलिंग एग्जैक्ट डेट तो इस डेट को होगा ऐसा नहीं है, लेकिन एक मान के चले तो आपका मैं बता दूं कि 18 दिसंबर से 22 दिसंबर इतने डेट पर 18 से 22 दिसंबर के बीच में हम सभी लोगों को पता चल जाएगा कि bsc nursing का काउंसलिंग जो है कब से स्टार्ट होगा। तो उसका नोटिफिकेशन 18 से 22 दिसंबर के बीच में आप मान के चले कि नोटिफिकेशन आ जाएगा और इस महीने में जो है, इस महीने के लास्ट तक आपका जो है bsc nursing का काउंसलिंग का फॉर्म जो है स्टार्ट हो जाएगा और आप जो है ऑनलाइन काउंसलिंग घर बैठे कर सकते हैं। और उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ में bsc nursing के कितने कॉलेज हैं, कितने सीटें हैं और bsc nursing में कितने मार्क्स और कितने रैंक वालों का जो है सिलेक्शन होगा और गवर्नमेंट कॉलेज का फ़ीस कितना रहता है, प्राइवेट कॉलेज का फ़ीस जो है कितना रहता है, हॉस्टल सुविधा रहता है या नहीं रहता, तो सभी जानकारी आपको जो है पता होना चाहिए। क्योंकि जब आपका काउंसलिंग में नाम आ जाएगा तो आप जो है प्राइवेट कॉलेज में यदि आपका सिलेक्शन होता है और फीस थोड़ा आपको ज़्यादा लगता है, उस टाइम आप थोड़ा परेशान हो जाते हैं। उससे पहले आपको सभी जानकारी मिल जाएगा। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ एक बार फिर से कि काउंसलिंग का डेट और काउंसलिंग का नोटिफिकेशन जो है 18 से 19 दिसंबर के बीच में, 18 या 19 दिसंबर, और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि 22 से 23 दिसंबर के बीच में हम सभी लोगों को पता चल जाएगा और इस महीने के लास्ट में जो है काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। और जितने भी स्टूडेंट ने comment किया था और सभी जानकारी, जो भी आपको जानकारी चाहिए bsc nursing से रिलेटेड, वो सभी जानकारी इस वीडियो में आप सभी लोगों को मिलेगा। तो आप लोगों से बस मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपके एक लाइक से मोटिवेशन मिलता है, थोड़ा एनर्जी मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए और सभी का comment का मैं रिप्लाई करूंगा, तो वीडियो को प्लीज़ छोड़कर मत जाइए।
तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक चौदह सौ अठहत्तर है, कैटेगरी रैंक दो सौ सैंतालीस है, मैं एससी कास्ट की हूँ, फीमेल कैटेगरी रैंक इनका एक सौ तिरानवे है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा रायपुर में? तो मैं आपको बता दूं कि आप जो है एससी कैटेगरी से हैं तो आपका चांस है कि आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं कि आप सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट मत करना, दोनों कॉलेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट। और मैं आपको ये कन्फर्म बता दूं कि आपको जो है सही से अगर आपने काउंसलिंग किया तो आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर मेरा ऑल ओवर रैंक आठ हज़ार चार सौ बत्तीस है और कैटेगरी रैंक चार हज़ार चार सौ इकसठ है, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको जो है कॉलेज नहीं मिल पाएगा, नहीं गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगा, नहीं प्राइवेट कॉलेज मिल पाएगा, क्योंकि आपका ऑल ओवर रैंक और कैटेगरी रैंक दोनों बहुत ज़्यादा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमस्ते सर, आ, सर बीएससी नर्सिंग का कोई नया नोटिफिकेशन आया है क्या? मुझे एक न्यूज़ मिला है कि बीएससी नर्सिंग में 50% वालों का वालों को ही गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल एडमिशन मिलेगा करके, प्लीज़ बताइए सर। तो मैं बता दूं कि ऐसे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है जिसमें 50% मार्क्स वालों को जो है कॉलेज मिल जाएगा और वो भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ये एक रूल होता है कि जैसे S C S T category हो गए उनके लिए 45% रहता है और ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए 50% रहता है कि आप जो है bsc nursing counselling करने के लिए या फिर बीएससी नर्सिंग फॉर्म डालने के लिए जो है आप एलिजिबल होते हैं। लेकिन उसके थ्रू आप जो है आपको कॉलेज मिल जाए ये संभव नहीं है, आपको उसके लिए जो है काउंसलिंग कराना पड़ता है। काउंसलिंग में जब आपका नाम आएगा, आपको सीट अलॉटमेंट होगा, उसके बाद ही जो आपका एडमिशन होगा, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या फिर प्राइवेट कॉलेज हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक पाँच हज़ार नौ सौ तैंतीस है और कैटेगरी रैंक दो हज़ार एक सौ उनचालीस है, सर मुझे कौन सा गवर्नमेंट कौन सा कॉलेज मिलेगा, प्राइवेट या गवर्नमेंट? तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज तो नहीं मिल पाएगा, आप सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हैं और वो भी कंफर्म नहीं है कि आपको कॉलेज मिल जाए, क्योंकि आपका ऑल ओवर रैंक बहुत ज़्यादा है, तो आप जो है प्राइवेट कॉलेज के लिए ही आप ट्राई कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक अट्ठारह सौ और कैटेगरी रैंक छः सौ पचास है, गवर्नमेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा? और इसमें आप लोग मेंशन कर दिया कीजिए कि आप जो है कौन से कैटेगरी से हैं, S C S T O B C या फिर जनरल कैटेगरी से। तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा 2020 में ट्वेल्थ में 89 परसेंट, नीट 2021 तीन सौ तिरसठ मार्क्स है और बीएससी नर्सिंग में छियालीस मार्क्स है और fifty three rank, female rank जो है इनका बयालीस रैंक है। अभी न्यू रूल के हिसाब से जनरल वालों को 50 परसेंट पे ही क्वालिफाई माना जाएगा, इसमें उनतीस का ही एडमिशन होगा। क्या सर मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा या नहीं, प्लीज़ रिप्लाई। तो मैं आपको बता दूं कि आपको आपका नीट का भी मार्क्स बहुत अच्छा है, तीन सौ तिरसठ मार्क्स बहुत ज़्यादा है और आपका जो ये जो बीएससी नर्सिंग का आपने एग्ज़ाम दिया उनमें भी आपका बहुत ही अच्छा मार्क्स है, तो आप मान के चलिए और आपका कंफर्म है कि आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज जो है मिल जाएगा।
आपको जो है कॉलेज मिल ही जाएगा, इतना मान के चलिए। तो मैं आपको बता दूं कि जो top two top seven college रहते हैं उसमें टॉप टू कॉलेज को आप सेलेक्ट मत करना, बाकी पांच कॉलेज आप सेलेक्ट कीजिए गवर्नमेंट के, आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि आपका रैंक बहुत अच्छा है और नीट के एग्ज़ाम के थ्रू भी, नीट के मार्क्स के थ्रू भी आपको जो है आपका एडमिशन हो जाएगा। तो आप दोनों प्रोसेस कीजिए, आपको दोनों से ही कॉलेज जो है मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा नीट में 340 मार्क्स हैं, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? इनका नीट में जो है 340 मार्क्स है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज ही मिल जाएगा, ऐसा कंफर्म नहीं है, लेकिन आपको जो है प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि आपका नीट में बहुत ही अच्छा मार्क्स है, 340 मार्क्स है। आप जितना अच्छा डिटेल्स दीजिए उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अभी आपने अपना कैटेगरी नहीं बताया कि आपका S C, S T, O B C या फिर जनरल कैटेगरी से है। तो आप जितना ज़्यादा डिटेल्स बताइए उसके हिसाब से मैं आपको अच्छे से और जानकारी दे दूंगा। तो आपको मैं बता दूं कि आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक 455 है और कैटेगरी रैंक 199 है, क्या मुझे राजनांदगांव का कॉलेज मिल सकता है? ओबीसी से हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि जी हाँ, आपको राजनांदगांव का कॉलेज जो है मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर जी मेरा नीट में मार्क्स 210 है, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं? तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस थोड़ा आपका कम है, क्योंकि 210 ही मार्क्स है। अगर आपका 300 या 350 रहता है तो आपका थोड़ा कंफर्म रहता है, लेकिन फिर भी आप जो है काउंसलिंग कीजिए, आपका 210 मार्क्स हैं तो आपको हो सकता है कि आपको जो है प्राइवेट कॉलेज मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनरल कैटेगरी मेरा bsc nursing में मार्क्स है इक्यावन है और ऑल ओवर रैंक 20, फीमेल रैंक 16 है, क्या मुझे रायपुर का गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? पहले भी मैं आपका comment का रिप्लाई भी किया हूँ और अभी भी कर देता हूँ कि आपका इक्यावन मार्क्स आया है, आपको रायपुर का गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए। और ये मान के मत चलना कि आप सिर्फ रायपुर गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट करना, आप बाकी भी कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको 100% कॉलेज मिलेगा, क्योंकि आपका इक्यावन मार्क्स है और जो है बहुत अच्छा है। और आपका ही ने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर मेरा नीट में मार्क्स 316 है तो जनरल कैटेगरी cg bsc nursing में रैंक 20 है, तो क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज है आपका सिर्फ रायपुर? तो आप जो है आपका 316 मार्क्स है और उसमें इक्यावन मार्क्स है, आपका दोनों में ही बहुत अच्छा मार्क्स है, आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा, 100% मान के चलिए आपको कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ अंठानवे और कैटेगरी रैंक 106, फीमेल कैटेगरी रैंक चौरानवे और मैं एसटी कैटेगरी से हूँ, सर क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, प्लीज़ बताइए ना। तो मैं आपको बता दूँ कि आप जो है एसटी कैटेगरी से हैं और एसटी कैटेगरी में रिजर्वेशन रहता है, और आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। आपका लगभग हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन आपको ये बात मैं बता दूं कि आप जो है सात गवर्नमेंट कॉलेज में जो है आप पूरा का पूरा गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट मत करना, आप जो है टॉप थ्री कॉलेज को छोड़ देना। उसके बाद टॉप जो चार गवर्नमेंट कॉलेज है वो कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं और प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज अगर आपका आ गया तो आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले लेना और जो है आप प्राइवेट कॉलेज देख सकते हैं, लेकिन आपका है कि आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक सत्रह हज़ार सात सौ छप्पन, कैटेगरी रैंक छः हज़ार आठ सौ उन्यासी, एस टी कैटेगरी से हूँ, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं? तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आपका जो है गवर्नमेंट कॉलेज भी आपको नहीं मिल पाएगा और नहीं प्राइवेट कॉलेज मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक पाँच हज़ार नौ सौ तैंतीस, कैटेगरी रैंक दो हज़ार एक सौ उनचालीस। तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस भी कम है, आप सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक एक हज़ार पचासी, कैटेगरी रैंक नौ सौ तीन है, मैं जनरल से हूँ। तो आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का पूरा चांस कम है, आपको उम्मीद कम है, आपको सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए आप ट्राई जो है कर सकते हैं और आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज में भी आप जो है ट्राई करना, आप जो है चार से पाँच जो है गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए और जो है बाकी का पाँच जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करना, आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक दो हज़ार एक सौ सतहत्तर, कैटेगरी रैंक आठ सौ तेरह और फीमेल कैटेगरी रैंक छः सौ अठहत्तर है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं? सर बताइए, रिप्लाई में बहुत मैसेज करती हूँ, रिप्लाई नहीं मिलता है। तो मैं बता दूँ कि आपको जो है अपना आपका कैटेगरी रैंक छः सौ अठहत्तर है तो आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है। तो आप जो है चार गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कर लेना और छः जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करना, आपको कॉलेज मिल जाएगा और गवर्नमेंट ही मिलेगा ये भी कंफर्म नहीं है। तो आपको जो है गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेलेक्ट करना, आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट दोनों में से एक कॉलेज आपको मिल जाएगा। तो ये था आप लोगों का comment. और मैं आपको बता दूं कि कितने से कितने कॉलेज हैं छत्तीसगढ़ में, और आगे मैं आपको बताता हूं कितने कॉलेज हैं और कितने आपको फ़ीस लगेगा, सभी चीज़ें। और एक बार मैं आपको और बता दूं कि जो नीट वाले स्टूडेंट हैं, जो नीट के जिनका जनरल कैटेगरी तीन सौ पच्चीस है, ओ बी सी भी तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पाँच से तीन सौ पच्चीस और एस सी एस टी का अगर दो सौ अट्ठासी से तीन सौ के बीच में है तो आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। और वही बात करें छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग के कॉलेज की बात करें तो बयासी नर्सिंग कॉलेज हैं और छत्तीसगढ़ में नर्सिंग के कुल जो है बारह हज़ार दो सौ दो सीटें हैं जिस पर आपका जो है काउंसलिंग होना है। और बात करें तो सात गवर्नमेंट कॉलेज है और पचहत्तर जो है प्राइवेट कॉलेज हैं और गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों में ही आपको जो है scholarship देखने को मिलेगा। और ये जो है सात गवर्नमेंट कॉलेज हैं, तो सात गवर्नमेंट कॉलेज में फर्स्ट है medical college campus near road blood bank ब्लड बैंक रायपुर में है, रायपुर में ही है और उसके बाद बिलासपुर में है, जगदलपुर में है, रायगढ़ में है, अंबिकापुर में है, राजनांदगांव में है और दुर्ग में है। और फीस की बात करें तो आपका तीस से पैंतीस हज़ार आपका लग जाएगा गवर्नमेंट में और वही और प्राइवेट की बात करें तो सत्तर से नब्बे हज़ार और जो गवर्नमेंट कॉलेज जिनको अलॉटमेंट होते हैं उनको जो है हॉस्टल सुविधा मिल जाता है। लेकिन प्राइवेट वालों का भी हॉस्टल कई कॉलेज में जो है प्राइवेट कॉलेज में भी हॉस्टल रहता है, लेकिन हॉस्टल का फीस आपको अलग से पे करना पड़ता है। और बात करें कि मार्क्स के तो जिनका अगर जनरल कैटेगरी वाले हैं तो आपका पैंसठ से अगर इकहत्तर के बीच में है और ओबीसी का साठ से पैंसठ, एससी का साठ से पैंसठ और एससी एसटी का अगर पचपन से साठ के बीच में है तो आपको जो है हंड्रेड परसेंट जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि ये जो टॉप स्टूडेंट है जिनका रैंक बहुत अच्छा है और जिन्होंने C G B S C nursing में टॉप किया उनका इतना मार्क्स होगा। तो इतना मार्क्स यदि आपका है तो आप जो है आपका इजीली एडमिशन हो जाएगा। और बात करें जो छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग के टॉप टेन कॉलेज के तो श्री रावतपुरा सरकारी institute of nursing college Dhaneli हैं। फिर आप जो है आदर्श नर्सिंग इंस्टीट्यूट है, श्री बालाजी नर्सिंग इंस्टीट्यूट है, R I M S college of nursing Raipur में है, सृष्टि नर्सिंग कॉलेज है जो दुर्ग में है, पाटन दुर्ग। फिर जो है Pratibha institute of nursing college Raipur, फिर gracious group of nursing college Tikrapara में, रायपुर में भी है, और college Jagat Guru Shankaracharya nursing college Raipur और Hardik college of nursing Raipur. तो यह छत्तीसगढ़ के टॉप टेन कॉलेज की बात करें तो हो गया। और आपको बता दूं कि आपको जो है जब काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो आपको C G D M E website में जाना है, वहाँ पर अपना काउंसलिंग जो है कराना है। और पहले भी मैं अपने आपको बता दिया है कि आपको जो है काउंसलिंग जो है कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी। और बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि टॉप सेवन गवर्नमेंट कॉलेज को सवा सात जो है गवर्नमेंट कॉलेज कौन से हैं, टॉप टेन गवर्नमेंट और टॉप टेन बीएससी नर्सिंग के कॉलेज कौन से हैं। तो सी जी डी एम ई के साइट में आप जाना और वहाँ पर जो है आप जो है काउंसलिंग वाले पर जाना, B S C nursing counselling 2021-22 करके, और उस पर आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना। फिर आईडी पासवर्ड आपके पास आ जाएगा, फिर सभी चीज़ें डिटेल्स फिल कीजिए, फिर आपका काउंसलिंग जो है हो जाएगा। और इसका नोटिफिकेशन जब भी आएगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। आई होप कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.